Hello friends and welcome to my channel Fashion Funda with Poo. मैं हूं पूजा। तो आज की वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था कि हमें ऐसे makeup products बताएं जो कि हमें बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी the only product you need in makeup. तो आज के प्रोडक्ट्स के आपको मैं ऑल्टरनेटिव्स भी बता दूंगी कि आपके पास कौन से प्रोडक्ट नहीं है तो आप कौन से इस्तेमाल कर सकते हैं, और इनके प्राइसेस, इनके क्वालिटी और इनके जो है डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक भी ऐड कर दूंगी, आप चाहें तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो कुछ प्रोडक्ट्स आपको लोकल मार्केट से मिल जाएंगे और आप कुछ ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं।
तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो में जो भी makeup products मैं आपको दिखाऊंगी आप उससे अपना कैजुअल मेकअप कर सकते हैं, और यूनि अगर आप यूनिवर्सिटी गोइंग है तो आप उसके लिए भी मेकअप कर सकते हैं, या फिर कॉलेज जाती हैं, अगर आपको कोई पार्टी में जाना है यानी आपको वेडिंग अटेंड करनी है, आप उसके लिए भी इन प्रोडक्ट से मेकअप कर सकते हैं। और अगर आपकी नई शादी होने वाली है तो आपको मेकअप के बारे में ज़्यादा नहीं पता है तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। इसमें आपको पूरी एक्स वाई जेड मेकअप की जानकारी आपको मिल जाएगी। तो ये बहुत बड़ा मिथ होता है कि अगर आपके पास बहुत सारे makeup products हैं, बंडल ऑफ थिंग्स है, तो ही आप अच्छे से मेकअप कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास कम चीज़ें भी हैं और आपको मेकअप करना अच्छे से आता है तो आप बहुत अच्छे से मेकअप कर सकते हैं। अगर आपके पास एक लिपस्टिक भी, आप उससे भी बहुत अच्छे से मेकअप कर सकते हैं। तो आज जो makeup products मैं आपको बताऊंगी वो मोर देन इनफ है। इसमें आपकी हर चीज़ आ जाती है, ये सारी बेसिक बेसिक चीज़ें। तो अगर इसके अलावा आप लें तो जैसे हमारे पास बहुत सारी लिपस्टिक होती हैं बट इस्तेमाल हमें एंड में एक ही करना होता है, तो इस वजह से हम उन एक ही दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो मोस्टली रिक्वायर्ड होती हैं। तो अगर आपको मेकअप के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो आप एक कॉपी पेंसिल लेके ये सारी चीज़ें नोट कर लीजिए, जिससे आपको ख़रीदने में आसानी हो।
तो मेकअप करने से पहले हमारी कंप्लेन होती है कि हम कितना भी अच्छा मेकअप लगा लें, ब्रांडेड मेकअप लगा लें, बट हमारा मेकअप बहुत देर तक स्टे नहीं करता है, पैची हो जाता है और जल्दी उतर जाता है। तो ऐसे इसलिए होता है क्योंकि हम अपने स्किन को मेकअप के लिए प्रिपेयर नहीं किए होते हैं। तो जैसे आप एग्ज़ाम देने जाते हैं ना, आपको प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है, तो उसी तरह हमारे स्किन में मेकअप करने से पहले थोड़ी सी प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है, जिससे हमारा मेकअप लॉन्ग स्टे करे और बिल्कुल भी पैची ना हो। तो सबसे पहले आपको अपने फेस को टोन करना है और गुलाब जल उस पर लगाना है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप उस पर गुलाब जल लगाइए, उससे आपको बिल्कुल भी ऑयल नहीं आएगा। और उसके बाद आपको एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगाना है। आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र हो आपकी स्किन टाइप के हिसाब से आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
मेकअप करने के लिए हमें सबसे पहले एक अच्छे primer की ज़रूरत होती है। आपके पास एक अच्छा primer आपकी makeup kit में ज़रूर होना चाहिए। तो अगर आपको ज़्यादा primer के बारे में नहीं पता है तो आप इसी को परचेज़ कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये Maybelline Fit Me का primer है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्लस affordable है।
तो इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो primer क्या करता है, हमारी स्किन के पोर्स को ना बंद कर देता है, जिससे जब हम Foundation लगाते हैं तो हमारी स्किन पे एकदम स्टिक हो जाता है और बिल्कुल बाद में केकी नहीं होता, बिल्कुल हटता भी नहीं है। तो ये बहुत अच्छे से आपके स्किन को प्रिपेयर करता है मेकअप करने के लिए। तो ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छी ज़्यादा फिनिश आई है। आप मेरे हाथ की और पार्ट को देख सकते हैं और जहाँ पे मैंने primer लगाया है वहाँ देख सकते हैं। ये बहुत अच्छी फिनिश देता है, प्लस एक टिंटेड है ये थोड़ा सा, तो आपको थोड़ा सा ब्राइट लुक भी देता है। तो अब बात करते हैं हमारे Foundation की। तो Foundation हर स्किन टाइप वालों के लिए जाता है, तो आपके makeup kit में एक Foundation होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Foundation अगर आप नाइट फंक्शन में जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये आ, मेरा Foundation Lakme का है नाइन टू फाइव और ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग स्टे करता है, प्लस ये बहुत affordable भी है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा महंगा कोई Foundation नहीं ट्राई करना चाहते हैं तो आप ये Lakme का ले सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसका जो है टेक्सचर भी बहुत अच्छा है ये। तो अगर आप मीडियम कवरेज में एक अच्छा Foundation चाहते हैं तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो स्मज करने के बाद कुछ ये ऐसे फिनिश देता है, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे इसको अप्लाई करने के बाद। बट मैं जब डे फंक्शन में जाती हूँ तो मोस्टली मैं प्रेफर करती हूँ कि बीबी क्रीम लगाऊँ और नाइट फंक्शन में मैं जो है Foundation लगाती हूँ। तो ये मेरी बीबी क्रीम है जिसको मैं काफ़ी सालों से यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत affordable है। बहुत ज़्यादा affordable होने के साथ साथ ये मीडियम टू हाई कवरेज देता है, बहुत अच्छी फिनिश है और इसको लगाने के बाद ना आपका फेस ना बहुत ज़्यादा इवन हो जाता है। तो आपके makeup kit में एक बीबी क्रीम और एक Foundation होना बहुत ज़्यादा लाजमी है। तो अच्छी कवरेज होने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा affordable भी है। तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के बाद इसका कुछ रिज़ल्ट ऐसा आता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मेरा इसमें शेड नंबर आइवरी है, आप अपने स्किन टोन के हिसाब से परचेज़ कर सकते हैं। उसके बारे में हम बात करेंगे ये एक्वालॉजिका सनस्क्रीन की। तो ये सनस्क्रीन थोड़ी सी टिंटेड है, तो अगर आप इसको लगाते हैं तो आपका फेस ना थोड़ा सा ब्राइट हो जाता है। तो एक आपके makeup kit में एक सन ब्लॉक होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सन ब्लॉक क्या करता है कि हमारी स्किन को यूवी रेज से बचाता है। तो आपको लेना है एस पी एफ फिफ्टी का सन ब्लॉक। S P F fifty क्या होता है कि आपकी स्किन को बहुत अच्छी कवरेज देता है। अगर आप इसे कम एस पी एफ में जाएंगे तो उतनी अच्छी कवरेज नहीं देता है, उतनी अच्छी आपको प्रोटेक्शन भी नहीं देता है। ये affordable होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छे इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, तो आपके फेस को बिल्कुल भी हार्म भी नहीं करेगा। तो ये तीनों चीज़ें आपके makeup kit में होना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम बात करेंगे फेस पाउडर की या compact powder, आपके पास लूज़ पाउडर है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ यूज़ करूँगी Maybelline Fit Me का अगेन ये कॉम्पैक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बट अगर आपको बहुत ज़्यादा affordable चाहिए तो आप Faces canada का भी ले सकते हैं।
तो लूज़ पाउडर हमारे मेकअप को सेट करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कंसीलर लगाया है या फिर आपने कोई अच्छा सा Foundation लगाया है तो अगर आप उसको सिक्योर करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका मेकअप बहुत लॉन्ग लास्टिंग रहे तो आपको एक compact powder लेना है।
तो अब बात हो गई हमारी Foundation और compact powder की। अब बात करेंगे हम blush ऑन की। तो मैं आपको ये दो तरह के blush ऑन दिखा देती हूँ। पहला एक पैलेट के फॉर्म में है जिसमें कॉन्टूरिंग भी है और आपका ये blush भी है और इसमें हाइलाइटर भी है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और affordable भी है। तो इसका जो है टेक्सचर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा हाईली पिगमेंटेड है। तो अगर आप इसको अपने चीक्स पे लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लुक देता है। तो आप जो है blush ऑन के साथ साथ ना अगर आप चाहें तो आप लिपस्टिक से भी blush लगा सकती हैं। मैं कभी-कभी लिपस्टिक भी अपने चीक्स पे यूज़ कर लेती हूँ, वो भी का वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये मेरा मेबलिन का जो है ये कोरल शेड में है ब्लशर, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो एक मैंने आपको दिखाया है जो पिंक कलर में है और एक मैंने आपको दिखाया जो कोरल शेड में है। तो ये दोनों शेड आपके पास होने चाहिए। तो ये भी आपके makeup kit में होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैं आपको स्वॉचेस दिखाती हूँ ये हाइलाइटर के। तो ये मेरा पैलेट जो है ब्लशर कॉन्टोरिंग और ब्लशर का पैलेट जो है ये Faces canada का है। ये भी काफ़ी अच्छा है और हाईली पिगमेंटेड है और affordable भी है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी शादी भी होने वाली है तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, आपको इसमें तीनों चीज़ें मिल जाएंगी।
तो अब बात करते हैं जी आई शेडो पैलेट की। तो आई शेडो पैलेट आपके पास एक ऐसा होना चाहिए जिसमें आपके न्यूट्रल कलर भी हों, बोल्ड कलर भी हों। तो मेरा ये Faces canada का बहुत ही अच्छा आई शेडो पैलेट है। इसमें आपको शिमर कलर भी मिल जाएंगे, मैट कलर भी मिल जाएंगे, इसमें न्यूट्रल शेड्स भी हैं, बोल्ड शेड्स भी हैं। तो सबसे अच्छी बात है कि आप इसको हर तरीके से यूज़ कर सकते हैं, यानी अगर आप ऑफिस जाने के लिए भी यूज़ करती हैं तो भी आप इसको यूज़ कर सकती हैं, आपको किसी वेडिंग फंक्शन में जाना है तो भी आप इसको यूज़ कर सकती हैं। तो आपके पास ऐसा नहीं कि आपके पास बहुत सारे कलर्स आई शेडो पैलेट के होने चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा आई शेडो पैलेट और उसमें इतने सारे कलर हम कभी यूज़ नहीं करते और वो रखे रखे ख़राब भी हो जाते हैं। तो आपको कुछ ऐसा लेना चाहिए जो आपको डेली में भी काम आए, किसी फंक्शन में भी काम आए और बहुत बड़ा ना हो तो आप, ताकि आप उसको ईज़िली कैरी कर सकें। तो ये आई शेडो पैलेट बहुत ही ज़्यादा affordable है और बहुत ही परफेक्ट है। तो नेक्स्ट चीज़ की जो मैं बात करूँगी है वो है मस्कारा। आपके पास मस्कारा होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको महंगे से महंगा मस्कारा बता सकती हूँ, सस्ते से सस्ता बता सकती हूँ, बट मैं आपको बताऊँगी एक ऐसा मस्कारा जो आपको वॉल्यूम देगा और आपके आई को लिफ्ट भी करेगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा affordable. तो मेरा ये मेबलिन का वॉल्यूमिनस मस्कारा है। इस मस्कारा को ना मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ। मेरा एक ऑलरेडी ख़त्म हो चुका था तो मैंने नया ये परचेज़ कर लिया। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी वॉल्यूम देता है। अगर आपकी आई लैशेज़ की लेंथ कम है, ज़्यादा वॉल्यूम उनमें नहीं है तो ये बहुत ही परफेक्ट है। आपको मतलब फेक आई लैशेज़ लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपके पास एक आई लैशेज़ कर्लर भी होना चाहिए। अगर आप मस्कारा से पहले आई लैशेज़ कर्लर लगाते हैं तो और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाती हैं। उसके बाद हम बात करेंगे एक अच्छे आईलाइनर की। तो आप चाहे तो जेल आईलाइनर भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो लिक्विड आईलाइनर भी यूज़ कर सकते हैं। एक पेंसिल वाला भी आता है, बट मैं काफ़ी टाइम से ये यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मेबलिन का फिट मी का ये जो है हमारा आईलाइनर है, जेड ब्लैक इसका शेड है और बहुत अच्छे से इसकी विंग भी बनाता है और बहुत अच्छे से अप्लाई हो जाता है। तो मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है और बहुत ही affordable है। तो आपके जो है makeup products में एक ये भी प्रोडक्ट होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
करते हैं एक अच्छे से काजल की। तो मेरा ये Faces canada का कोल काजल है जो कि बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, एकदम जेड ब्लैक फिनिश देता है और बहुत ही अच्छे से ये अप्लाई भी हो जाता है। इसका स्वॉच मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत बटरी है, बहुत स्मूथ है। इसके पीछे स्मजर भी दिया गया है जिससे आप इस आप अपने काजल को अच्छे से स्मज कर सकते हैं ताकि आपको थोड़ा सा स्मोकी आई लुक मिल जाए। तो ये भी थोड़ा सा ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, ये फाइव टू सिक्स हंड्रेड के अराउंड है, बट बहुत ज़्यादा अच्छा है। और ये सारी चीज़ें आपको आई मेकअप के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आपके makeup product में ज़रूर होना चाहिए।
तो आंखों की हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं अपने आईब्रोज़ की। यकीन माने अगर आपने पूरा मेकअप कर लिया है और अपनी eyebrow pencil नहीं यूज़ की है ना, तो आपका मेकअप बहुत ज़्यादा फीका लगेगा, बहुत इनकम्प्लीट लगेगा। तो आपको एक eyebrow pencil लेनी है जो कि affordable भी हो और बहुत अच्छी भी हो। तो मैंने ये ली है एल्फ की, ये eyebrow pencil है, 250 के अराउंड है, जो कि बहुत affordable है बट बहुत अच्छी है। तो मेरा इसमें शेड है नेचुरल ब्राउन। तो आपका भी अगर फेयर स्किन टोन है तो आप एक नेचुरल ब्राउन eyebrow pencil ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा उसके बारे में पता नहीं है तो आप यही परचेज़ कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब हम बात करेंगे लिपस्टिक्स की। तो लिपस्टिक्स आप जितनी मर्ज़ी उतनी ले लें, बट आपको जो कलर्स चाहिए होते हैं वो है न्यूड और थोड़े से ब्राइट कलर्स। तो अगर आपके पास रेड है, पिंक है और एक दो आपके पास न्यूड कलर्स है तो उसमें आपका काम बिल चल जाएगा अच्छे से। तो मैं आपको जो कलर्स आज दिखाऊंगी वो कलर्स आपके पास होने ही चाहिए, यानी आपके makeup kit में वो कलर्स होने चाहिए जिससे आपका मेकअप बहुत अच्छे से हो। आप इन लिपस्टिक्स को डेली में भी लगा सकती हैं, किसी पार्टी फंक्शंस में भी लगा सकती हैं। अगर आप मैरिड हैं, आपको डार्क कलर्स पसंद हैं तो आप वो भी लगा सकती हैं। तो ये है न्यूड कलर जो कि मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है और इसका कलर ना थोड़ा सा ऑरेंजिश न्यूड है, जो कि बहुत ही, अगर आपका फेयर स्किन टोन है ना तो ये बहुत ही प्रिटी लगने वाला है। तो आपको कुछ ऐसा कलर भी परचेज़ करना चाहिए। ये Faces canada का रैप्ड अप शेड है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। तो अगर आप कुछ न्यूड कलर, पीची न्यूड में अगर आप ढूंढ रही हैं तो ये मामा अर्थ की बहुत अच्छी प्यारी सी शेड है, ये भी आप अपने मेकअप कलेक्शन में ज़रूर से ज़रूर शामिल करें। तो ये शेड जो कि ब्राउन न्यूड है, तो मैं ये आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि आप अपने मेकअप कलेक्शन में ये कलर ज़रूर रखें। बेहद हसीन कलर है। अगर आपका फेस स्किन टोन है या फिर आपका ब्राउन स्किन टोन है, दोनों के साथ परफेक्टली जाता है और बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगता है। तो अब बात करते हैं लिपस्टिक्स के थोड़े से ब्राइट कलर्स की। तो ये शेड्स आपके मेकअप बॉक्स में ज़रूर होनी चाहिए, चाहे आप मैरिड हों या फिर आपकी शादी होने वाली है, तो आप इन कलर्स को ट्रस्ट मी परचेज़ कर लीजिए और बहुत ही प्यारे कलर हैं। इनके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और बहुत ही ज़्यादा प्रिटी रेड है ये। और मामा अर्थ का ये थोड़ा सा मरूनिश रेड है जो कि अगेन बहुत ही प्रिटी है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। तो अगर आप अगर आप ब्राइट कलर पसंद करती हैं तो आपको इन सारे शेड्स को अपने makeup kit में ज़रूर शामिल करना चाहिए।
तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.